तो बेटा चेतन दा बेक बेंचर आज तुम्हारा वाय वाय तयार हो क्यों नहीं आ सर अच्छा तु मुझे ये बताओ गदे पैदा कैसे होते हैं ये तो आप अपने पापा से पूछो ना तुम बेक बेंचर कभी सीधे आंसर नहीं दे सकते ना हमेशाय उल्टे स्थीधे आंसर ही देने होते हैं तुमको सार ये भी एक टालेंट है अच्हा मुझे ये बताओ फ्रेंचर और बेक बेंचर में क्या डिफरेंस होता है मैं बताता हूँ जब फ्रेंट बढ़ा होता है तो वो जाता है डेट पे और जब backbencher बड़ा होता है तो वो जाता है तारीख पे